Hey everyone, welcome back to my channel. Students, हमने जो है 12th स्टैंडर्ड के economics का 8 चैप्टर टोटल ख़त्म कर दिया है। तो आज हम लोग स्टार्ट करने हैं नाइन्थ करने वाले हैं नाइन्थ चैप्टर, जिसका नाम है money market and capital market in India. ठीक है, और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को देखें और वीडियोस को लाइक करें। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो हर चैप्टर की इम्पोर्टेंस है 12th स्टैंडर्ड में। अगर आप बोर्ड एग्ज़ाम देना चाहते हो तो वहाँ पर आपको हर चैप्टर की इम्पोर्टेंस है। अगर हर चैप्टर्स में से आप थोड़ा-थोड़ा भी पढ़ लेते हो तो आप इजीली बोर्ड एग्ज़ाम में पास हो सकते हो economics सब्जेक्ट में। इसमें कोई भी तरीके का रॉकेट साइंस नहीं है। चलो फिर बिना टाइम को वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो introduction की अगर हम बात करते हैं तो फाइनेंस क्या है, ये बैकबोन है इकोनॉमी का। अब फाइनेंस का मतलब क्या, पैसा। अगर पैसा ही नहीं होगा तो किसी भी नेशन की ग्रोथ ना ही होगी और ना ही डेवलपमेंट होगा। इसीलिए फाइनेंस जो क्या है वो है बैकबोन है। So finance basically refers to the management of money, यानी कि पैसे का मैनेजमेंट किस तरीके से हो इकोनॉमी में, ये फाइनेंस से हमें पता चलता है। यानी कि कहाँ पर एक्चुअल पैसे की ज़रूरत है, रिक्वायरमेंट है, वहाँ पर पैसे को फुलफिल करवाना, ये क्या होता है, गवर्नमेंट का मेन मोटिव होता है। उसको कहते हैं management of money. So it includes fund needed by individual, business houses. Individual यानी कि डायरेक्ट जो टैक्स से मिलता है गवर्नमेंट को, business houses, government of various purpose, and thus finance is characterized as a personal finance, corporate finance and public finance. Personal finance में खुद को एक ऑर्गेनाइजेशन को पैसे की ज़रूरत पड़ती है, एक पर्सन को पैसे की ज़रूरत पड़ती है। कॉर्पोरेट फाइनेंस में एक ऑर्गेनाइजेशन को पैसे की ज़रूरत पड़ती है और पब्लिक फाइनेंस यानी कि गवर्नमेंट जो है लोगों पे पैसा लगाती है। पैसा इन द सेंस उनके ग्रो, एक नेशन के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए गवर्नमेंट पैसा खर्चा करती है। The financial system of the country is responsible for what? Mobilisation and allocation of fund. किस तरीके से उस फंड को अच्छी तरीके से यूज़ करना है, मोबिलाइज करना है, अलोकेट करना है, यानी कि किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है। And it help in creation of wealth. इससे ही क्या होता है, वेल्थ क्रिएट होता है। And is a vital vital for the economic growth and development. और इस अगर पैसा होगा इकोनॉमी में तो बेसिक सी बात है डेवलपमेंट तो होगा ही। So the financial system in India comprises, एक जो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, दूसरा financial market, ओके, जो क्या करता है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट और फाइनेंशियल सर्विस। तो ये चार टाइप के फाइनेंशियल सिस्टम है इंडिया में। पहला हमने देखा, पहला फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो फाइनेंस, जो फंड करती है financial market, जैसे शेयर मार्केट हो गया, okay, financial instrument and financial service. चलो तो इस चैप्टर को डीप में हम पढ़ते हैं। This chapter deals exclusively with financial market in India and market import financial market is more important for what financial system. अब इसमें हम बात करते हैं financial market क्या होता है। Financial market refers to a market where sale and purchase of financial assets such as stock, bond, derivative, government securities, foreign exchange is undertaken. Financial market uh, operate through the non-bank and uh, bank or non-bank financial institution, broker, mutual funds, dis- discount houses. अब इसको छोटे से वर्ड में समझते हैं। Financial market क्या है? Financial market एक ऐसा मार्केट है जहाँ पर फाइनेंशियल असेट को परचेस किया जाता है, जैसे कि बॉन्ड है, स्टॉक है, डेरिवेटिव है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ है और फॉरेन करेंसी है। अब इस अब और इसको ख़रीदा कहाँ से जाता है? Financial market से ख़रीदा जाता है। कौन कौन सी मार्केट है? एक तो बैंक है, दूसरा नॉन बैंक है, ठीक है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, जहाँ जैसे आप कि आपने किसी बड़े साहूकार से पैसे उधार लिए हैं ना, तो वहाँ पे बैंक का किसी भी तरीके से इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है। ब्रोकर हो गया, म्यूचुअल फंड हो गया, डिस्काउंट हाउसेस हो गए, यहाँ सबसे आप ये सब मार्केट Financial market है जहाँ से आप पैसा क्या करते हो, पैसा उठाते हो। And financial market include, financial market जो है दो टाइप में बट बटी हुई है। पहला जो है Money market है, दूसरा है capital market, ठीक है। अब इसको हम लोग डिटेल में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे इंडिया में फोर फाइनेंशियल सिस्टम है और फोर फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला मार्केट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कौन कौन जो है फंड देता है गवर्नमेंट को, दूसरा कहाँ से मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे दो मार्केट है, पहला Money market है, दूसरा क्या है capital market. तो सबसे पहले हम समझते हैं Money market को। Money market क्या है? ये शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट है जो क्या करती है, शॉर्ट टर्म फंड जो है बोरो करवाती है, लेंडिंग या बोरो करवाती है। तो फंड Money market क्या है? Lending and borrowing of short term funds in the it is a market for near money, जो आपको शॉर्ट टर्म के लिए मनी बोरो कराता है। तो यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें हैं, जैसे ट्रेड बिल्स है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, प्रॉमिसरी नोट्स है, है ना। ये सारी चीज़ें जो है money market प्रोवाइड कराता है। And such instrument are highly liquid, less risky and easily market with the maturity period of 1 year और लेस देन 1 ईयर। तो ये यहाँ पे लिक्विड रिस्क जो है वो काफ़ी कम होता है, यानी कि फ्रॉड के चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं, जिससे प्रॉफिट जनरेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो दिया भी हुआ है, बॉन्ड क्या होता है, इक्विटी शेयर क्या होता है, डेरिवेटिव्स क्या होता है, ये आप लोग एक बार रीड आउट करेंगे और अच्छी तरीके से समझेंगे, ठीक है। गवर्नमेंट सिक्योरिटी क्या होता है, ये सारे टर्म जो है यहाँ पे एक्सप्लेन किए गए हैं, ठीक है, जो कि किस में आते हैं, money market. तो आगे बढ़ते हैं हम। देखो यहाँ पे दिया गया है प्रॉमिसरी नोट, ट्रेड बिल्स, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे दी हुई हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा structure of money market in India. तो इसका स्ट्रक्चर कैसा है, देखो दो, दो तरीके के हैं। एक जो आता है ये बैंक है और बैंकिंग है, दूसरा नॉन बैंकिंग, या कह सकते हो एक कमर्शियल है, एक ऑर्गेनाइज है, दूसरा अनऑर्गेनाइज है, ठीक है। ऑर्गेनाइज में वो आती है जिस जहाँ पर RBI के सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को बैंक को, इंस्टीट्यूशन को फॉलो करना पड़ता है। और अनऑर्गेनाइज में वो आता है जो अपने हिसाब से इंटरेस्ट रेट लगा के क्या करता है, अपने पैसे को रेंट पर या यू कैन से बोरो या लेंडिंग करता है। So money market in India is dichotomous by nature, by it comprise of both the organized sector as well as unorganized sector, जैसे मैंने अभी बताया। एंड द organized sector कहाँ से क्या क्या इंक्लूडेड है, RBI of India, sorry Reserve Bank of India, then commercial bank है यहाँ पे, कोऑपरेटिव बैंक है, डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। ये सारी चीज़ें कहाँ पर आती है, organized sector में आती है। Unorganized sector की अगर हम बात करें तो यहाँ पे comprise of indigenous bankers, money lenders, unregulated finance bank financial intermediators. तो ये सारे जो है किस में आते हैं, unorganized sector में आते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है money market सेंटर, जो अगर पूरे इंडिया में अगर बात करें तो money market का जो सबसे बड़ा सेंटर है या सेंटर जोन है वो क्या है, दिल्ली है, मुंबई है और कोलकाता है। सो हाउएवर मुंबई हमेशा जो है वो एक्टिव रहता है through the money market centre for what flowing of all the parts of the country. यहाँ पे दो चीज़ें हैं, पहले मैंने बताया organized sector, दूसरा क्या है unorganized sector. तो organized sector क्या है यहाँ पे दिया हुआ है। हम लोग आज organized sector पढ़ेंगे और नेक्स्ट जो लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे और unorganized sector, ठीक है।
चलो सबसे पहले हम लोग जानते हैं organized sector क्या होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि organized sector क्या है, जहाँ पर बैंक के ही टर्म्स एंड कंडीशन पे काम करना होता है। यानी जैसे यहाँ पे एग्जांपल भी दिया हुआ है, रिजर्व बैंक है, कमर्शियल बैंक है, कोऑपरेटिव बैंक्स है, रेगुलेटेड फाइनेंशियल इंटरमीडिएटर है। यानी कि ये लोग अपने हिसाब से आपसे किसी भी तरीके का इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेंगे, जो रूल्स में लिखा हुआ है उसी तरीके से आपसे क्या करेंगे, चार्ज करेंगे interest in exchange of you can say fund. तो इसमें सबसे पहला, सबसे पहली बैंक आती है reserve bank of India. तो every country in the world has central bank, her country में एक सेंट्रल बैंक होती है। तो इंडिया में कौन सी बैंक है? इंडिया में बैंक है, इंडिया में बैंक है सेंट्रल बैंक, या कौन सी? RBI, reserve bank of India. So which is apex of the banking system. It entrusted with the responsibility of regulating the money market in the country. तो ये money market को रेगुलेट करने का काम कौन करती है? RBI करती है। So Reserve Bank of India is the central bank of country and RBI setup on the basis of recommendation Hilton Young Commission, इनके रिकमेंडेशन से RBI को सेटअप किया गया था। और इसका एक्ट क्या है? 1934। तो ये फंक्शन करने के लिए 1934 में आई थी। सो RBI commenced in the first April 1935 और फर्स्ट अप्रैल 1935 से ये काम करना स्टार्ट हो गई as a private share holder bank. And RBI was national, ये नेशनलाइज कब हुई? 1949 को, फर्स्ट जनवरी 1949 को, ठीक है। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट है किसका? Money market का। यहाँ पे पॉपुलर डेफिनेशन दी गई है। पहला जो दिया है एम एच डी कॉक ने दी है, central bank is the one which constitute the apex of the monetary and banking structure of the India. Central bank वो बैंक है जो क्या करती है, मॉनेटरी, मॉनेटरी सिस्टम को रेगुलेट करने के साथ साथ बैंकिंग स्ट्रक्चर को भी क्या करती है, कमांड करती है या उसे एक्ट करने के लिए हेल्प करती है या उसे प्रॉपर रन करने में, स्मूथ फ्लोविंग में हेल्प करती है। दूसरा डेफिनेशन दी है डब्ल्यू ए शॉ ने, central bank is a bank which control credit. Control credit का मतलब क्या होता है? फंड का जो फ्लो होता है, यानी कि क्रेडिट का मतलब क्या, उधारी पैसा देना। तो जो फंड का फ्लो होता है इकोनॉमी में उसको कंट्रोल करने का काम कौन करती है? RBI करती है, ठीक है। तो अब लोग फंक्शन देखेंगे, functions of reserve bank of India. सबसे पहला जो है, सबसे पहला फंक्शन जो है वो नोट इशू करती है। कौन करता है? Reserve bank of India. So RBI has a sole, इसके पास ही राइट है क्या, नोट छापने के, है ना, हायर और स्मॉल डिनोमिनेशन के, मतलब ज़्यादा अमाउंट के भी ज़्यादा जो अमाउंट होता है उसकी भी करेंसी को छापती है और बढ़े हुए। So except one rupees and one rupees note and coin, as per the minimum reserve bank of 1957, RBI is required to maintain gold and foreign exchange reserve of rupees 200 crore out of a least 115 crore should be in a gold and remaining 85 should be in a term of foreign exchange, sorry, foreign currency and government security. तो एज पर जो minimum, uh, reserve, uh, minimum reserve system 1957 आया तो RBI को रिक्वायर्ड होता है कि वो क्या करे, वो मिनिमम जो है वो गोल्ड और फॉरेन एक्सचेंज जितना यहाँ पे 200 करोड़ जो है वो एक, अ, स्टॉक में रखे। Out of one, one one five crore वो गोल्ड में आइदर किसमें फॉरेन, एक फॉरेन करेंसी या फॉरेन सिक्योर गवर्नमेंट सिक्योरिटी के फॉर्म में होनी चाहिए। दूसरा है बैंक, बैंक गवर्नमेंट की बैंक है, कौन है? RBI, क्योंकि बैंक बैंकों की भी बैंक है, इसीलिए RBI act as a banker, agent, adviser to adviser to the government and it transact the business of both the central government, the central and state government. तो यानी कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट को भी एडवाइज करने का काम करती है for what regulating the monetary transaction, and it accept money as well as make payment on behalf of this government, and it also, also undertake the management of public debt. और पब्लिक डेप्ट का भी मैनेजमेंट करती है, क्योंकि ये बैंकों की भी बैंक है, है ना, और जितने भी इकोनॉमिक इश्यूज होते हैं उनको एडवाइस करने का काम कौन करता है? RBI करती है। थर्ड पॉइंट बैंकर्स बैंक है, यानी कि, अ, कह सकते हैं कि जितने भी कमर्शियल बैंक हैं उन पे किसका कंट्रोल होता है? RBI का होता है। So all scheduled banks are compulsory required to maintain certain, uh, minimum of cash and, uh, cash reserve with the RBI against their demand and time liability. So RBI provide financial assistance to the bank in the form of discounting of eligible bills. Loan and advance are also provided against the ap-, approved security. Next आता है कस्टोडियन। अब कस्टोडियन भी है फॉरेन एक्सचेंज की, कौन है? RBI है। So RBI act as custodian of foreign, uh, countries foreign exchange. It has maintain, ये क्या करती है? ऑफिशियल एक्सचेंज रेट को और स्टेबिलिटी को बनाए रखने के लिए हेल्पफुल करती है। So RBI also undertake to buy and sell the currency of all the member of International Monetary Fund. ठीक है, अब ये और क्या करती है?
जितने भी कंट्रोल, जितने भी क्रेडिट है, जैसे कि गवर्नमेंट क्या करती है, अगर गवर्नमेंट किसी को उधार पे पैसा देगी तो क्या होगा, वहाँ पे क्रेडिट कंट्रोल करेगी, ठीक है। तो वहाँ पर ये अपना काम करती है। जैसे कि जैसे अभी किसी कमर्शियल बैंक को लोन देना है तो वहाँ पे वो bank, bank rate, open market operation, ये सारी चीज़ों को क्या करती है, इन सारे मेथड से क्या करती है, कंट्रोल करती है क्रेडिट को, volume of volume of credit को कंट्रोल करती है। ये क्वालिटेटिव वे में, सॉरी क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव वे में करती है। और क्वालिटेटिव वे में कैसे करती है, जो क्वालिटेटिव मेथड है, fixing margin requirement, credit rationing, moral situation, और ये सारे तरीके से क्या करती है, कंट्रोल करती है किसका, क्रेडिट का। नेक्स्ट आता है collection and publication of data. तो जो जितने भी रिलेटेड डेटा, स्टैटिस्टिकल इंफॉर्मेशन होते हैं वो क्या करती है, कलेक्ट करने के साथ साथ फाइनेंशियल सेक्टर में पब्लिश करने का भी काम कौन करता है, RBI. Promotion and development functions भी RBI के थ्रू होते हैं। So RBI also perform certain promotion and development functions such as extending, क्या कौन कौन से, एक्सटेंडिंग बैंकिंग सर्विस, किस कौन कहाँ कहाँ पे, urban and rural areas, semi urban rural areas, and providing security to depositor, development of specialised institution for agricultural credit. कौन कौन सा, फाइनेंशियल फाइनेंस। लास्ट जो है हमारा है RBI act as a clearing house of settling account between members bank and as a lender of last resort it also provide liquidity to a bank experiencing financial difficulty. अब इसको मैं एकदम शॉर्ट वर्ड में समझाती हूँ आपको कि कोई बैंक अगर डूब रही है या कोई बैंक को फाइनेंशियल या फंड की ज़रूरत है ताकि उसकी बैंक फिर से, जैसे यस बैंक कुछ टाइम पहले बंद हो गई थी, तो उस बैंक को फिर से मार्केट में रन करने का जो ड्यूटी था या रन करने का जो काम था वो किसने किया, वो RBI ने किया। तो RBI करेगा क्या करेगा, मनी को लेंड करेगा और उन्हें प्रॉपर, उन्हें फाइनेंशियल डिफिकल्टी से क्या करेगा, बाहर निकालेगा, ठीक है। तो ये थे हमारे functions of RBI, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब हम लोग डिस्कस करेंगे कमर्शियल बैंक, ठीक है। तो हमने आज RBI डिस्कस किया, कल हम नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कमर्शियल बैंक। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.